सद्गुरु जी, हमारे पास यी मीडिया से आये कुछ सवाल भी हैं। एलेन ही स्ट्रॉंग का एक सवाल है। हमने भी अभी वीडियो में सद्गुरु जी को हिमाले पर दोड़ते, फुटबॉल खेलते और क्रिकेट खेलते देखा। तो एलेन पूछ रहे हैं कि हम हमेशा खुद को काम में लगा कर कैसे रखें। काम में लगा कर? आपको हमेशा काम में लगे रहने की जरुवत नहीं है। अगर जीवन की मांग है, लोग मुझसे पूछते हैं आप इतने सक्रिये कैसे रहते हैं। क्योंकि आम तोर पर मेरा शिड्यूल दिन में 18 से 20 घंटे, हफ़ते के 7 दिन, साल के 365 दिन, कई सालों से लगतार ऐसा ही चल रहा है। मैं शिकायत कर रहा हूँ और ये लड़का ताली बजा रहा है। तो लोग पूछते रहते हैं, आप इतने सक्रिये कैसे हैं, आप ये कैसे करते हैं। बहुत कुछ किया जाना है, इसलिए आप कर रहे हैं। लोग पूछते हैं, सद्गुरू आपका सपना क्या है? मेरा सपना है कि किसे दिन मैं बेरोजगार हो जाओ, वो बहुत अच्छा दिन होगा। मैं बेरोजगार हूँ, यानि हर कोई शांदार जीवन जी रहा है, और क्या चाहिए, सपना पूरा हो गया, तो काम कोई ऐसी चीज नहीं है, जो आप तै करते हैं, आप बस अपना इरादा तै कीजे, काम दुनिया तै करेगी कि क्या और कितना करना है, इन एकोनोमिक फोरम वेगर में, मैं वर्ल्ड एकोनोमिक फोरम में था, वहाँ एक व्यक्ती ने, हावर्ड बिजनेस स्कूल के एक प्रोफेसर ने मुझे से पूछा, आप वो पेड लगाने वाले अधभूत आदमी हैं? मैंने का, नहीं, मैं पेड लगाने वाला नहीं हूँ मैंने का, मैं लोगों को फूल की तरह खिलाता हूँ, पेड नहीं लगाता, मैं पेड इसलिए लगा रहा हूँ, क्योंकि पेड जहां होने चाहिए, वहाँ दिखते ही नहीं है, उन्हें जहां होना चाहिए था, वहाँ वे नहीं है ये कुछ ऐसा है, दो लोग सड़क के किनारे काम कर रहे थे, एक आदमी गड़े खोद रहा था, उसके पीछे दूसरा आदमी उन गड़ों को भरता जा रहा था, एक और आदमी वहाँ से गुजर रहा था, उसने ये अजीब सा द्रिश्य देखा, एक आदमी गड़े खोद वो पौधे लगाता है, वो नहीं आया, हम अपना काम कर रहे हैं, बहुत से लोग इस तरह लगे हैं, मैं अपना काम कर रहा हूँ, आपका इस धर्ती पर कोई काम नहीं है, अगर धर्ती को, अगर दुनिया को काम की जरुरत होगी, तो हम करेंगे, वरना मैं क्यूं सोचू क कि ये मेरा काम है। सद्गुरु आपका मिशन क्या है। कोई मिशन नहीं है। मैं बस थोड़ा समय काट रहा हूं। क्योंकि आपको अपना मिशन रखने की कोई जरूरत नहीं है। जीवन का अपना एक मिशन है। अगर आप किसी रूप में उसमें सहायता और सेवा कर सकते हैं तो कीजिए। आपका अपना मिशन क्यों होना चाहिए। क्या आप कोई तानाशा है। सभी मिशनरी अंजाने में कहीं न कहीं तानाशा होते हैं। जिन्हें लगता है कि उनके पास मिशन है, कोई मिशन नहीं है, जो जरूरी है आपकी जीए, खास कर जब आप एक business school में पढ़ते हैं और चीजों को manage करने या बनाने में एक स्तर की काबलियत हासिल करते हैं, आपको वो बनाना चाहिए जिसके जरूरत है, ये नहीं कि कोई भी बकवास चीज बनाकर लोगों पर थोब दी, हाँ, हाँ या ना, आपको देखना चाहिए कि जीवन को बहतर कैसे बनाएं, ऐसी स्थितियों को कैसे सुलजाएं, जो ढेर सारे लोगों के लिए समस्या बनी हुई है, आपको मौजूदा स्थितियों के लिए समाधान खोजने चाहिए, और हाँ, ऐसे कई विशेशक्य हैं, जो नई समस्याएं पैदा करते रहते हैं, तो आपको समस्याओं की कभी कम ही नहीं होगे, आपको बस समाधान तयार करने, मिशन मोड में नहीं जाना है, वो मुसुलनी के लिए है